हेलो दोस्तों गार्डिनिंग एंट फण में आपका पुना स्वागत है आज मैं आपको एक ऐसे व्रक्ष के बारे में बताऊंगी जिसे कि भगवान श्री हरी के पूजन और शंगार में प्रयोग में लाया जाता है जी हाँ जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है ये है औश्यदिय गुनों की भंडार व्रक्ष पारिजार जिसे हर सिंगार भी कहते हैं शेफाली का या नाइक जैस्मिन के नाम से भी जानते हैं ऐसी माननेता है कि जिस घर में ये पौधा होता है उस घर में माता लक्षमी का वास होता है और सकारात्मक उर्जा का प्रवेश भी होता है इसके साथ ही ये व्रक्ष ओशदिय गुनों से भरपोर होता है सर्दी जुकाम पाचन संबंधी विकारों को दूट करने और हिदय रोग पेट की कीड़े मारने शुगर को कंट्रोल करने जोणों की दर्द और गठियां में विशेश लापकारी होता है परन्तु गर्वती इस्त्रियों को इसके सेवन से नुकसान भी हो सकता है इसलिए इसका उप्योग डाक्टरों की सलाह पर ही करना चाहिए इसके पुश्प की सुगंध मानसिक तनाव को भी दूर करती है इस व्रक्ष का पौरानिक महत्व और आशदी महत्व तो है ही साथी व्रक्ष बहुत सुंदर पुश्प भी पैदा करता है जिसमें की भीनी भीनी मनभावन खुश्प होती है इसके पुश्प सफेद रंकी होते हैं जिनके बीच में नारंगी रंक होता है यह गुच्छू में लगते हैं और रात में खिलते हैं और सुबह सुबता ही ज़ाड़ जाते हैं इसके फल चप्टे और होलाकार होते हैं देखिए जैसा कि आपको मेरे ब्रक्ष में, पारिजात के ब्रक्ष में दिखाई देगा है कि इसमें धेर सारे कल्यां फूल और फल भी लगे हैं इन सुन्दा सुन्दर सफेद रंग के फूलों भीनी भीनी सुबंध हैं और अगर आप चाहते हैं कि ऐसे ही फूलों से ये ब्रक्ष भारा रहे तो इसको फिशेश केर की भी जरूत होती है ब्रक्ष में हैवी ब्लूमी पानी के लिए अनावशक सीड़ पॉट सुखी टहनियों और खराब पत्नियों को कटिंग के सहायता से हटा देना चाहिए यदि आप कोई भी सीड़ रखना चाहते हैं जिससे कि आप कोई पॉधा उगाना चाहते हैं तो कुछ सीड़ पॉट्स को आप लगी भी रहने दे सकते हैं जिससे कि आप कोई भी ब्रक्ष उगा सकते हैं नया ब्रक्ष उगा करके आप दूसरों को दान में भी दे सकते हैं और उपहार में इसके फल जब अच्छे होते हैं तो हरे रंके होते हैं परन्तु जब ये पक जाएंगे तो ये भूरे रंके हो जाएंगे जिनें आप तोड़ करके सुरक्षित रख सकते हैं देखिए ये मेरा पौधा है जिसे मैंने सीट पौट से हो गाया था एक स्वस्थ पौधा पारिजात का जिन डावलोब पर कोई कजिया नहीं है और उनमें दुबारा ब्लूमिंग पाना चाहते हैं तो इस तरह की सूखी हुई संरशनाओं को कटर की माध्यम से हटाना होगा जिससे आने माले वक्त में नई ड़ालिया नि प्ल सकें नई डाले अर्धान नई भूमिंग्स व्यार्थ के शीट पॉट सूखी और रोग से ग्रसे पत्त्यों को कटर के माध्यम से काट कर हटा दें देखicamente该 में नई ब्लूमिंग्स भी त्यार हो रहे हैं, नई डाले भी निकल रहे हैं, पर आँ तो ध्यान रखें, बहुत ही हार्ड कटिंग ना करें, सॉफ्ट कटिंग कीजिए, इससे पौधा जल्दी ही रिकवर करेगा और नई नई डाले प्रोड्यूस करेगा, जैसा कि आप देख रहे हैं, कटिंग के बाद ये पौधा इस तरह से लिखाई दे रहा है, इसमें मैंने कुछ सीट पौट बचा कर दूए रख दिये हैं, जो की मैं सुखा करके रखूंगी, और पौधे उगाने में, नए पौधे उगाने में, विशेशा है करने देख जैसे, आप भी अगर सीट पौट बचाना चाहते हैं, तो इन्हें ब्रक्ष के लगर आने में, सूखी हुई पत्तियों को भी हटाना बेहत ज़रूरी है, ये कुपोशित पत्तियां पौधे पर रूप को और भी फैला सकती है, इसलिए इन्हें तुरंद हटा देना चाहे हैं, अब बारी है, गमले की गुड़ाई करने और पौधे को उचित पोशन पताने की, देखिए, मेरे गमले में कई तरह के रक्ष, कई तरह के पौधे उगाए हैं, जिन्हें हटाना बेहत ज़रूरी है, इन पौधों की कटाई छटाई करूंगी और कुछ पौधों को इससे इसा करने पर इन पौधों को नुक्सान भी नहीं होगा, और ये मेरे लिए पुश्प पर दाशित करने के लिए भी तयार रहेंगे मिद्धी की अच्छी तरह से गुड़ाई करना अतियावश्यक है, इससे पौधों को एर पहत अच्छी तरह के से मिलते हैं, एक्स्ट्रा पौधों को हटा दीजिए, इन्हें आप दूसरे गंदों में भी रोपित कर सकते हैं किसी को ग्यप्ट भी कर सकते हैं गंदे में उगाई अनावश्यक घास पात को हटाना बेहर ज़री तो यह गंदे की अतरित पोशन को सोख लेती हैं, देखें, गंदे की गुराई करने के पश्चात आप व्रक्ष को गंदे को किसी धूप वाली जगह पर चौबिस घंडे के लिए छोग दीजिए, ऐसा करन से ब्रक्ष को एर सर्कुलेशन बहुत अच्छी तरीके से मिलता है, और फंगस से भी छुटकारा मिल जाता है, पत्पशात ब्रक्ष को बढ़िया पोशर देने के लिए, एक भाग मिट्टी, एक भाग अच्छी तरह सड़ी हुई गोबर की खाद, एक भाग नीन की खली औ और आधा चमच, कोई अच्छा सा फंगी साइड मिला करके, गुड़ाई की वे गमले में मिला दे और भर पोर पानी दे, इससे पौधे को नई उर्जा के साथ, डेवलप होने के लिए अच्छा पोशन मिलेगा, और पौधा जब दे ही रिकवर करेगा, नई ब्लु मिन्स क और आपको मेरा प्रेयास अच्छा लगा तो प्लेज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब.